जय हिंद दोस्तों, क्या आपको पता है कि surya plus white cement अब बाजार पर यानी कि मार्केट पर तेजी की तरफ फैल रहा है दोस्तों। अब इसका रीजन कुछ है कि अगर व्हाइट सीमेंट मतलब नया व्हाइट सीमेंट इतना तेजी की तरफ फैल रहा है, लोगों का इतना डिमांड है, तो जरूर इसमें कुछ अच्छा अच्छा फीचर होगा, तभी तो लोगों का डिमांड है ना दोस्तों। क्योंकि हम सभी को पता है कि व्हाइट सीमेंट बेसिकली होता है क्या है कि व्हाइट सीमेंट में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है कि भैया उसमें क्यूरिंग करना होता है, तराई करना होता है, चार से लेकर पांच दिन तक तराई करो फिर हमारा व्हाइट सीमेंट भी हाथों पर आ जाती थी दोस्तों, एक प्रॉब्लम था। लेकिन अगर आप लोग surya plus white cement को अप्लाई करेंगे तो आपको दो बेनिफिट सबसे पहले मिलेगा दोस्तों। पहला बेनिफिट तो यही है कि अगर हमने अगर किसी एक नॉर्मली व्हाइट सीमेंट को अप्लाई करेंगे तो उसमें हमें प्राइमर करने का रिक्वायरमेंट होता है, मतलब हमें व्हाइट सीमेंट करने के बाद प्राइमर करना ही करना होता है। जबकि दोस्तों अगर आप लोग सूर्य प्लस व्हाइट सीमेंट को अप्लाई करेंगे तो भैया आपको प्राइमर करने का बिल्कुल भी जरूरत नहीं होता है, क्योंकि सूर्य प्लस जो व्हाइट सीमेंट है बिल्कुल भैया प्राइमर इसमें मिक्सिंग किया हुआ होता है, मतलब वॉल को जे पेंट करने से पहले जिस तरह से रेडी किया जाता है वैसे दोस्तों बेस कोट है ये, फिर आप लोग टॉप कोट कर सकता है दोस्तों किसी भी इमल्सन पेंट। अब सवाल है कि अगर भैया surya plus white cement का इतना डिमांड है तो इसका फीचर क्या क्या है, कंपनी इसका क्या मतलब प्रॉफिट हमें दे रहा है दोस्तों। तो सबसे ज्यादा जो इसका प्रॉफिट की अगर बात करें, मतलब क्या हमें बेनिफिट मिलेगा, कौन सा बेनिफिट, तो सबसे ज्यादा बेनिफिट आपको यही मिलेगा दोस्तों, इसमें कवरेज एरिया का कोई भी लिमिट नहीं है दोस्तों। मतलब जैसे कि हम सभी को पता है कि एक नॉर्मली ऑर्डिनरी जो हमारा व्हाइट सीमेंट आता है, मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लूंगा दोस्तों, अगर नॉर्मली व्हाइट सीमेंट को आप लोग अप्लाई करेंगे तो आपको कवरेज कितना मिलेगा दोस्तों, 40 किलो व्हाइट सीमेंट में आपको 700 स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर देगा दोस्तों, 40 किलो। जबकि surya plus white cement को अप्लाई करने के बाद सीधे कंपनी का कहना है कि 2500 यानी कि 2500 स्क्वायर फीट आपका सिंगल कोट में मिल जाएगा दोस्तों। यानी कि दोस्तों अगर डबल कोट की बात करें तो 25 किलो व्हाइट सीमेंट में आपका डबल कोट मिलेगा साढ़े बारह सौ स्क्वायर फीट दोस्तों, 25 किलो में साढ़े बारह सौ स्क्वायर फीट आपका लगेगा। और इसमें एक खासियत का हो या फिर कुछ चमत्कार की भैया इसमें हमें क्यूरिंग का प्रॉब्लम से बिल्कुल भी मुक्त, क्योंकि दोस्तों क्यूरिंग एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था कि भैया जैसे कि नॉर्मली व्हाइट सीमेंट अप्लाई करने से पहले हमारा वॉल को अच्छे से भिगोना होता था, है ना दोस्तों। वैसे ही कंपनी ने इसका ऊपर बहुत नजर दिया है कि भैया ये तो एक प्रॉब्लम है, और जितने भी पेंटर को आप लोग कहेंगे कि भैया हमारे घर पर व्हाइट सीमेंट करना है तो पेंटर कहेगा भैया व्हाइट सीमेंट में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है यार, क्यूरिंग करते जाओ करते जाओ हमारे घर पूरा देखने में खराब हो जाता है। इसलिए दोस्तों सबसे पहले अगर आप लोग जेके प्राइमेक्स का बात करें, एशियन पेंट का plaster coat का बात करें, बिरला का एक्सटो का बात करें, ये सारे प्रोडक्ट दोस्तों बिल्कुल सेम ही कैटेगरी में आता है। इसमें आपको प्राइमर करने का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, व्हाइट सीमेंट बेस ही होता है, पाउडर बेस में आता है। लेकिन सूर्या प्लस में एक्स्ट्रा बेनिफिट यही है कि भैया इसका जो कवरेज एरिया है बहुत ही ज्यादा है। जैसे कि एक नॉर्मली व्हाइट सीमेंट में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, एक किलो व्हाइट सीमेंट में हमें साढ़े सात सौ से लेकर आठ सौ एम एल तक हमें पानी मिक्स किया जाता है। जबकि surya plus white cement में आपको दोस्तों एक किलो आपका surya plus white cement और आपको कितना पानी का रिक्वायरमेंट है दोस्तों, ढाई लीटर तक पानी आप इसमें मिक्सिंग कर सकता है दोस्तों। इसलिए इसका कवरेज एरिया सबसे ज्यादा होता है दोस्तों। तो मेरे भाई अगर बात करें कि व्हाइट सीमेंट हमें अप्लाई करना ही क्यों है, क्योंकि दोस्तों मान लीजिए अगर हमारा जो घर है उसमें अगर हमारा घर में थोड़ा थोड़ा जगह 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 में दोस्तों राप या फिर प्लास्टर के ऊपर कुछ गड्ढा मड्डा रह ही जाता है दोस्तों, लेकिन अगर हम लोग वॉल पुट्टी नहीं करेंगे, प्राइमर कर देंगे डायरेक्ट दो कोट का, फिर भी वो दाग धब्बा नहीं जाता है दोस्तों। दिखता है कि भैया इसमें बहुत ज्यादा रब है वो वाल। जब लाइट का लाइट हमारा घर में बिजली आता है तो उसमें देखता है यार कि इसमें थोड़ा ऊंचा नीचा दिखाई दे रहा है। और सारी जो भरपाई करेगा दोस्तों व्हाइट सीमेंट दो कोट अप्लाई करने के बाद वो जो आपका गड्ढा मड्डा जितना भी है सारे भर जाता है दोस्तों। इसलिए व्हाइट सीमेंट के ऊपर लोग ज्यादा झुकाव है। और surya plus white cement में ये जो खासियत है दोस्तों कि हाथ रगड़ाने से भी, हाथ अगर ऐसे ऐसे करेंगे फिर भी कुछ आपका घंटा फर्क नहीं पड़ने वाला है दोस्तों, क्योंकि इसमें हार्ड मटेरियल से बना हुआ है surya plus white cement. अब सवाल है कि भैया इसका प्राइस कितना है, हमने तो इसका पूरा रिव्यू करके बता दिया। तो इसका प्राइस दोस्तों फिक्स नहीं है, किसी किसी स्टेट में अलग होगा, लेकिन अगर नॉर्मली एक 25 किलो व्हाइट सीमेंट का बैग अगर खरीदेंगे आप लोग तो लगभग दोस्तों बारह सौ रुपये के आसपास में इसका प्रिंट है, एमआरपी इसमें इसका है, लेकिन आपको इससे कुछ सस्ता भी मिल जाएगा दोस्तों। मान ली मान लीजिए अगर बारह सौ रुपये है तो आपको हजार रुपये में या फिर नौ सौ रुपये में भी दोस्तों मिल जाएगा surya plus white cement. इसलिए मेरे भाई आप जहां भी है, जिस एरिया में है, अगर आप लोग चाहता है कि हमें व्हाइट सीमेंट करना है लेकिन हमें प्राइमर का नहीं करना है, तो आप लोग surya plus white cement apply करके आप अपने घर पर एक एक्स्ट्रा ब्राइटनेस ला सकते हैं दोस्तों। जैसे कि नॉर्मली व्हाइट सीमेंट अप्लाई करने के बाद वो हमें ब्राइटनेस जितना मिलता है उससे दुगना आपको व्हाइटनेस मिलता है दोस्तों। जैसे कि आ, पेंट करने से पहले हमारे घर में जिस तरह से रेडी किया जाता है, हमारे घर को सफेदी किया जाता है, वैसे ही दोस्तों उतना सारी सफेदी आपको surya plus white cement में मिल जाएगा। फिर भी दोस्तों इस प्रोडक्ट से जुड़े अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है या फिर सवाल हो तो सीधे हमें कमेंट करना, आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे।